आपके लिए 92 न्यूज लाया यूट्यूब पर एंटर्टेन्मेंट, बेश्चुमा टॉक्शोज और फेवरिट विडियोज, अपने पसंदीदा प्रोग्राम्स देखने के लिए अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद अब्रेट्स जानने के लिए बेल आइकन क क्लिक करें जो सामने आई वो ये है कि एवन फील्ड रेफरेंस का फैसला सुनाया जा रहा है च्छे जुलाई को सुप के वक्त में, अब ये फैसला आप इस पर अपनी राय का इजहार मुतादद बार कर चुके हैं, जिसमें केस की प्रसेडिंस के साब साब को ये लगता है कि इसमें क जैसे मैंने पहले अर्स किया कई प्रोग्रामों में जा चुक हुआ है कि फैसला तो इसका अस्वानों में लिखा जा चुका है, ये मतलब नहीं है कि फैसला पहले लिखा गया और वो अर आपने शट केस है, उनके नजदीग जो ते फैसला करने वाले हैं और और वह बड़ यह मिया नवाज शरीफ का मुकदर नजर आ रहा है और अभी बाकी दो केस जो हैं वो हिल मेटल और रूफ जो एक और है क्या नाम है हाँ मैं अब स्किप हो गया मेरे जैंसे अब 14 साल इसमें 14 साल उसमें और 14 साल अगर यह चलते हैं तो 42 तो हो जाते हैं अब यह मामला तो फिलकुल सही है इसके साथ साथ जो कॉंप्लिकेटिंग फेक्टर या जो अंसर्टन फेक्टर है रादर वो यह है कि आया मरियम के से भी यही सलूक होगा मुदर्मा मरियम से जह तक वो केस था फॉन्ट वाला कि जी वो यह नहीं था कि वो तो साबत हो गया उस बंदे ने आकर कि मैंने डाउनलोड किया तो वो मुद्ध में मरियम को क्या किया जाता है या उतना ही फैस किया जाता है बहुत लिकल एक्सवर्ट के मताबिक तो मौतब मरियम नवास को और मरियम संब्दर को कह लें और कैप्टिन संब्दर को एक्विट कर देना चाहिए लेकिन मुझे लगता नहीं कैसे होगा इसमें सब जो सबसब बड़ा मौकिफ इक्तियार किया रखा है श्रीफ फैमिली ने वो यह था कि चुके नैब या प्रोसीक्यूशन जो है यह बन्याई तो पर उन्होंने केस थाबित करना था इल्जाम उन्होंने लगाया है वो हमारे खिलाफ कोई सी थाबित नहीं कर सके लेकि और इस यह बिल्कुल उल्टा है जो हमारा इंग्लो सेक्सिन कानूना उससे के यू अर गिल्टी अन्लेस यू प्रूव अधर्वाइस तो वह यह बन्होंने लेकर नैब वाले कि यह तो यह थाब नॉट बीन अबल तो प्रूव दिर कैस नहीं इस पर अभी मैं सुनुन रहा था व बिल्कुल उससे वह इनकार भी नहीं करते कि हमारे रह रहे हैं लेकिन देखे ना मर्यम तो पाकिस्तान में रहती थी लेकिन उनके भाई जो असन और रुसान वह रह रहरे हैं वो तो उसके हैं अब वो बेनामी है या क्या है यह तो जब केस की मुराकात सामने आएंगे अबर्टू एक और स्वाल जो है लीगल एक्सपर्ट्स के दिज्दीक है, कि आया मियनवाशिक की एपसेंस में फैसला सुनाया जा सकता है या नहीं, आम तोर पर कानून तो यह है कि उनको वारट पेश किया जाके आएं, ऐसे भी जो जिनको खाजरी से अस्तस्थना करार दिय जाता है, यह जबानत पे रहा होते हैं, कुछ फैसले के वक्त उनकों मौजूद होना जरूरी होता है, लेकिन पाकिस्तान में ऐसे प्रेजिदेंट्स मौजूद हैं, मसला जिसस कयूम ने, जब लहौरा कोट के अज़ाच थे, तो मौतरमा बेन अजीर भुटो खलाफ, इत जलावतन थी, जलावतन थी, जलावतन थी, लंद लैस तो फैसला सुना दिया गया, तो यहां भी अगर मिया नवाज शरीफ नहीं आते हैं, जिसका इमकान रद निकिया जासता, अगर्चे उन्होंने यह कहा है, कि वो आ रहे हैं चंद दिरों में, नहीं अभी तक तो यह म प्रशनी हुएं, वो इसलामाद हाई कौर्ट में इस फैसले के खलाफ अपील कर सकते हैं, अभी तो पर यह प्ली ले जाती है, कि इस फैसले को मौतल किया जानी, उनकी सजा को, और उनकी अपील सुनी जाएं, लेकिन इसलामाद हाई कौर्ट अगर यह कर दे कि जी, सजा आपका केस जो हम फॉरन सुना चुरू कर देते हूं, तो फिर इसका मतलब है कि मिया नवाज शिर्फ के खलाफ सजा मुसर होगी, ठीक है, नहीं तो अब इसमें अगर यह फैसला उनकी अपसेंस में सुना जाता है, दो ही सूरते हो सकती है, एक हम तसवर कर लेता है, जो कि लग रहा है, इमकान भी ही है, कि वो नहीं आ पाएंगे, तो अगर फैसला उनकी खलाफ सुना दे आ जाता है, तो आपके खाल में फिर पुलिटिकल कुइस्टन अब मेरा यह, कि नवाज शिर्फ साब वापस आएंगे, देखें जो पुलिटिकल अप्लिकेशन की बात की है ना आपने, वो बड़ी इंटरिस्टिंग है, यह कि इनको कट बहुत वेज़, थेकर ना इनके पर एक जवाज मौजूद है कि मेरी बेगम सहाबा की, तबीत खराब है, वो जिंदगी और मौत की कश्वष के मुपतला है, अगर मिया नवाज श्रीफ वापस नहीं आते है, तो वो एक अफस्कोंडर ही कराएंगे ना, लॉग के नजदीक तो यह कहेंगे, जी यह तो जिस रहा सागडार वाला केस है, वो तो नहीं हैंका केस, इन्होंने 70 पेशिया मुखती हैं बाइदेवे, और काफी कार्ड निकाल ली है, तो यह तो आप नहीं कह सकते हैंके बार अपर नहीं है, और अगर उनके हक में फैसला ना आया, तो फिर भी वो वो वापस आएंगे, उनको जेल जाना पढ़ाता हो भी एकरेंगे, आपको कोई शक है कि उनके हक में फैसला आएगा, नहीं तो जाहरे हैं, जो दो लीगल आप्शन मौजूद हैं, मैं दो लीगल और फिर यहां पर पार्टी, पार्टी का श्रादा बिकर जाएगा, श्यावाद श्रीफ साब जो हैं, वो इमरानी मौएदे की बात कर रहे हैं, टू लिटल, टू लेट, मैरा नहीं ख्याल कि उनकीद को दाल गलेगी, नहीं जैसे मैंने पहले कहा था, पार्टी में उनका बिकता है, ना वोटर उनको मानते हैं, वो इमरान खान और मिया नवाद श्रीफ की एक नेमल बदल थाबत नहीं हो सकते हैं, अच्छा एक चीज़ जो है नवाद श्रीफ साब के आवाले से आपने जिस फैसले की तवक्व का इजार किया, इसी किसम का फैसले आप देखते ह नहीं, नहीं नहीं पहले आपको, मैं अला उनकी बेगम सहाबा को जिन्दगी दे, वरस के सिनारियो में भी मिया नवाद श्रीफ को वापस आना पड़ेगा, ठीक है, अच्छा मैं यह कह रहा था कि जो फैसला आप नवाद श्रीफ साब के खिलाफ आप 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 देख रह हो रही है, हसन हुसाइन के खिलाफ ओर्डर किया गया, इंटरपोल के जरिया पकड़ के लाएं, और अगर यह लोग वापस नहीं आते हैं तो शायद इसी किसम का फैसला यहां पर भी आए, लेकिन इंटरपोल क्या आपके खाल में यह कोई सुलूशन है क्योंके जो आज त हैंगे, और यह कुछ नहीं कर सकते हैं उनका, तो इस चैप्टर को तो आप क्लोस अब जहां तक मरियम का तल्लक है उसमें एक और भी पहलो है, कि इसके पुलिटिकल रह्मिफिकेक्शन भी तो है ना, कि आप नचले मिया नवाज श्रीफ को तो मग को ठोप दिया उसका, औ लेकिन मरियम एक खात्वन है, उनको आबादे स्लासल करने के कुछ सिंपटी वेव जरूर उसकी पैदा होगी, फिर एक विमन प्रोटेक्शन एक्ट है मेरे खाल से, जिसके तहत शायद वातिन को जेल भीजने के बारे में जरा रेलेटिवली लिन्ट कानून होता है, ठीक ह चलیں हम देखते हैं कि फैसला जुम्मIE को आता किया है, उसके बाद पर स्यास秋 है, प्रियार भी बात करते हैं आता हैं आप तैयारी करें तो आप नहीं तो यह तो निजामी सा, सियासत फिर एक बिल्कुल नया रुख एक्टार कर सकती है, इलेक्शन की डामेंशन बिल्कुल मुक्तलिफ हो सकती है, इलेक्शन का रंग नया हो सकता है, आज कलम हम यह तज्या कर रहे हैं यहां बैठके, कि PMLN की हालात इतने बुरे नहीं है, मुक्तलिफ हलकों में PMLN के केंडिर बड़े स्ट्रॉंग है, इलेक्शन जीत रहे हैं, इसका मतलब है कि जुम्हे के बाद यह मुक्तलिफ भी हो सकती है हवा, मेरा नहीं ख्याल, अच्छा, फैसल से फरक नहीं पड़ेगा, इतना फरक नहीं पड़ेगा, लेकिन इस पर जरा मजीद बात भी करने चाहिए कुछ, चाहिए, चलें लेकिन मैं ब्रेक ले रहा हूँ, ब्रेक के बाद वापस आके, हमारे साथ तर्जमान एलेक्शन कमिशन चौर्दीन रदीम कासिम साभ मौजूद होंगे, उन से जरा हम बास्चित करेंगे, बहुत सरे लिज जो मुख्ली पार्टिज की जाने चाहिए, बिलावल भी उसमें शामिल हो गए हैं, जदारी साब भी हैं, और नून लीग तो पहले कही रही है, कि ये एलेक्शन चैफाफ नहीं हो रहे हैं, तो इस पर जरा उन से बास्चित करते हैं, मुख्तसर ब्रेक ले लेते हैं, ब्र प्रोग्राम में दोबारा आपको खुशामदीर कहते हैं, अब हमारे साथ चोधी नदीम कासिम साथ मौझूद हैं, तजमान एलेक्शन कमिशन के, चोई साथ प्रोग्राम में खुशामदीर कहते हैं आपको. आपका काम बड़ा मुश्किल है और बहुत इस वक्त वक्त भी कम है बड़ा और आपको बड़ी तैयारियां कर रहें लेकिन अभी तक आम तासर है कि एक तो अलेक्शन का माहौल पूरी तरह नहीं बना तूसरे सब सहस्दान सौई पिल्टी आए के एक ही बात कह रहें कि जी लेवल प्लेग फिल्ली मिल रही मनौवर किया जा रहे है लेक्शन लोगों को जबरदस्ती बठाया जा रहा है अलेक्शन कमिशन भी जानब दारी का मुझारा कर रही है इस तासर को जायल करने के लिए कुछ नो कुछ करना नहीं जाए एक्शन कमिशन को अमली तोर पे जी शुक्रिया नजामी साथ जहां तक आपकी क्वेस्टन का पहला पार्ट है उस में महाल की बात करें तो इलेक्शन कमिशन का जो काम है उसमें इलेक्शन स्कॉजूल के मताबक तमाम एक्टिवेटीज जो है वो पूरी हो रही है और हमारा एक जो फेज है परसीजर का वो उस तीस जून तक मकमल हो चुका है लिस्ट आउप कंटस्टिंग कैनी डेट जो है वो जारी हो चुकी है लांग विज सिंबल्स तो लेक्शन का असल महौल जब यह लिस्ट फाइनल होती है कैनी डेटस जिस जिस कंसिचुएन्सी से इलेक्शन लड रहे होते हैं उनकी फाइनलाईजेशन हो जाती है तो उसके बाद ही लेक्शन की अक्टिविटी जिसको हम लेक्शन कंपेन कहते हैं वो स्टार्ट होती है और अभी आप देखें तो ये ग्रेजूली डे बाई डे इंकरीज हो रही है और इलेक्शन की अक्टिवेटी जो है वो शैडूल के मताबग इंशालला चल रही है और हम इंशालला 25 जुलाई के जए वो इलेक्शन कंड़क्ट कराने में इंशालला ڈیٹس ہیں وہ ہمیشہ ہر الیکشن سے پہلے ری ایڈجسمنٹ ہوتی ہے اور آج کل تو بڑا خوبصورت نام مل گیا ہے کہ الیکٹیبلز جو ہیں وہ دائیں بائیں جانے کی کوشش کرتے ہیں ہر آدمی اپنی جو ہے وہ جگہ بنانے تو اس میں یہ نارمل پوزیشن ہے ہر الیکشن کے اندر اس طرح کی ایکٹیوٹیز دیکھنے میں آتی ہیں تو الیکشن کمیشن کی طرف سے جہاں تک لیول پلینگ فیڈ کا تعلق ہے تو ہم تمام لوگوں کو ہر حوالے سے جو ہمارے علم میں بات آتی ہے جو ہمارے علم میں کمپلینٹ آتی ہے اس کا باقاعدہ الیکشن کمیشن نوٹس لے رہا ہے اور جو قانون کے مطابق کوئی کاروائی بنتی ہے وہ الیکشن کمیشن کر رہا ہے اور اس کی یہ مثالیں اگر دیکھیں تو پسرور میں ایکٹیوٹی ہوئی آزائد عامد صاحب کے ساتھ مس بی اے ہوا پھر ملتان میں ہوا پھر بلالوال بٹو صاحب کے ساتھ ہوا تو الیکشن کمیشن نے امیجیرلی اس کا نوٹس لیا اور جو کارٹر کنسرنڈ ہے ان کو یہ دوبارہ انسٹرکشن دی گئی کہ تمام کینیڈیٹس کو جو ہے وہ سیکیورٹی جو ہے پروائیڈ کی دیا ہے اور یہ سبائی گورمنٹس کی ذمہ داری ہے بلاوال صاحب کو تو اٹھا آپ نے جابتہ اخلاق کی خلاف ورزی پر بلاوال صاحب کو تو جابتہ اخلاق کی خلاف ورزی پر آپ نے اپنے نوٹس سارے کر دیا جابتہ اخلاق کی خلاف ورزی پر آپ نے وہ جو الیکشن کمیشن نے نوٹیفائی کیے ہوئے ہیں ڈسٹرک کے جو ڈیپٹی کمیشنر ہیں وہ ڈسٹرک منیٹرنگ آفیس رہے ہیں تو وہ اس کے کوڈ آف کنڈکٹ کے تحت نوٹس بھی چاری کریں گے لوگوں کو جرمانے بھی کریں گے اگر اس کوڈ آف کنڈکٹ کی وائولیشن ہو رہی ہے تو جہاں تک سیکیورٹی پروائیڈ کرنے کا ایشو ہے وہ ایک مختلف ایشو ہے وہ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے اور الیکشن کمیشن نے دوبارہ آہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے دنوں میں پی ایم صاحب کو سیکریٹری الیکشن کمیشن کی طرف سے ایک بریفنگ دی گئے گی تھی جس میں چاروں سی ایم موجود تھے چاروں چیف سیکری موجود تھے چاروں آئی جی سابان موجود تھے وہاں پہ بھی اس بات پہ فوکس کیا گیا کہ جہ کوڈ آف کنڈکٹ کی وائولیشن ہے اس کو کنٹرول کیا جائے کوڈ آف کنڈکٹ پہ عمل درامت کرائے جائے اور دوسرا جو کینڈیٹس ہیں پولیٹیکل لیڈرز ہیں ان کی سیکیورٹی جو ہے اس کے پرپر آرینجمنٹ جو ہیں وہ گورنمنٹ کی طرف سے کیا جائے گی تو یہ چیزیں تو الیکشن کا حصہ ہیں کہ کوئی ادھر جا رہا ہے کوئی بیٹھ رہا ہے کوئی الیکشن کنٹرسٹ کر رہا ہے تو لوگ ری ایڈجسمنٹ کرتے ہیں یہ بتائیے کہ جو یہ الیکشن سیمبل آتے ہیں ان کی کیا پروسس ہے مثلا ہے کہ چوزی نصار صاحب نے جیپ کا سنگل سنگل ماں کا لیکن وہ اتنا پاپلر ہو گیا کہ وہ اور کینڈیٹ اینڈیٹس کو بھی تفیز کر دیا گیا تو ایک سنگل ایک پارٹی کو پارٹی یا ایک شخص کو مل گیا ہے تو یہ باقی لوگوں کو کس طرح مل سکتے ہیں کیا پروسس ہے ہماری تو کوئی سمجھ سے باہر ہے جی نظامی صاحب میں اس پہ بالکل شورلی کریئر کروں گا کہ الیکشن سنگل کی الارٹمنٹ جو ہے اس کے دو پروسس ہیں ایک پہلا پروسس تو یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کو اپلائی کرتی ہیں اور پولیٹیکل پارٹیز کو ایک سمبل الارٹ کر دیا جاتا ہے اور وہ جو سمبل ہے پولیٹیکل پارٹیز کو جو الارٹ کیا جاتا ہے وہ انڈیپینڈنٹ کسی کینڈیٹ کو وہ سمبل الارٹ نہیں ہو سکتا تو اگر الیکشن سمبل رول کے تحت دیکھیں تو دو پورشن ہے اس کے ایک تو پولیٹیکل پارٹیز کو चले गए और दूसरे independent symbol है वो independent symbol होते हैं जो हर constituency के अंदर आः अजाधाना असीय से जो लोग election लड़ना चाएं वो returning officer जो हैं उनकी will के मताबक उनकी खायश के मताबक या अगर कोई application नहीं आती जो ही खायश का जळार नहीं करता तो पिर returning officer की यह sole authority है कि वो जिस में से किसी ना कैनिडेट को भी कोई सिंबल अलाट कर सकता है तो जहां तक पार्टी के सिंबल का तलक है वो तो पूरे मुलक में तमाम कांसीचुएंसी में जो पार्टी के कैनिडेट्स होंगे उनको वही सिंबल दिया जाएगा लेकिन जो independent symbols है, वो हर dau canis if not about it, अब मर्यम नवाज में भी सबराभ किई है, जो लोग उनकी पार्टी को छोड़ रहे हैं, या नून का टिकेट वापस कर रहे हैं उन सब को जीप मिल रहे हैं यह देखें यह इतराज बेजा है कि यह रिटर्निंग आफिसर की जमादारी है कि अगर एक यह कैनिडेट का राइट भी होता है कि उसके पास अप्लीकेशन आगी है कि मुझे फलान सिंबल दे दे तो रिटर्निंग मताबक सिंबल अलाट करते हैं उनलेस कि उस सिंबल को लेने के लिए कोई दूसरा कंटेस्ट मौजूद रहा हो तो अगर एप्लीकेशन आती है तो कैनिडेट की विल के मताबक जो इलेक्शन सिंबल है वो रिटर्निंग आफिसर साब देने के पबंद होते हैं तो यह मैज इतफाक है या कैनिडेट्स की रिक्वाइरमेंट है तो या जो भी आप इस किसी की मिली बुगत है या मेरा ये कंसर्ब नहीं है मैं ये कह रहा हूँ कानून की बात कर रहा हूँ कि रिटर्निंग अफिसर साब एंपावर्ड हैं कि वो रिक्वेस्ट पे जो कोई रिक्वेस्ट करें उसको निशान अलाट करेंगे लेकिन ये ठीक है वारा तासर के जीब सबसे मकबूल सिम्बल है अजाद अमिद्वारों में ये इस पे तो मैं नहीं समय था कि मुझे कोई कमेंट्स करना चाहिए ये तो लेक्शन लड़ने वाले बेतर समय दे आएं कि उनके लिए जीब मुनासब है उनके लिए को दूसरा सिम्बल मुनासब है ये डिसिंग लेना तो कंटेस्टिंग कैनी डेट्स करता है अधवी लिहाद से ये सबसे पॉपलर सिम्बल के तोर पे उनके पास आता है और हर दोर में कोई ना कोई सिम्बल पापुलर होता है चूंकि अगर लोकल गवर्मेंट में चले जाए तो एक दोर में फुटबाल बड़ा पापुलर था पराकी बड़ा पापुलर हुआ उसक कैनिडेट की विल पे डिपेंड करता है कि वो कौन से सिम्बल पे लेक्शन लड़ना चाहा है चाहिए बताएं कि ये जो शायथ हाकार अबसी साब कोई शिकायत पैदा हुई और जो ट्रिबूनल ने ये तक कह दिया कि उनकी शेकल जांगालूद है और ये 62 63 का इतलाग जो जाते हैं दूसरे कांसुर्ट प्रिंसी में उन्ही कवाईफ की बन्याद पे उस पर इतनी सक्त कदगन लगाते हैं ये तवास्ताद क्यों है ये नजामिश साब ये जो अपिलिट अथारिटी बनाई जाते हैं टर्बिनल बनाई जाते हैं ये एक्चुली रिटर्निंग ये जाते हैं जो अप इस हैं ये उसका रिजिक्ट हो जाता है है कि नुकरा नजर से उनर से वह और दुसरे जगह पे नामिनेशन पे आकसेट और अऑचीप्र का उजाना दूसरी जगह पे वही नाममिनेशन पेपर का यो उसका पे अबजेक्शन और नवयेत का किया गया उसी नामिनेशन पेपर पर और जहांपे वह इजेक्ट हो रहाए या अक्सेप्ट हो रहा है दूसरी जगह पे वह अबजेक्शन है वह मुझतिफ निचर के किया गया हो तो यह अपिलिट टर्बिनल जो है उसके पास जो भी अपील आएगी और उस पे वो डिसियन लिया जाता है और उसके अलावा अगर हम इलेक्शन एक्ट को देखें तो उसमें अपिलर्ट टर्बिनल को ये पावर दी गई है कि अगर कोई अपील उसके पास गई है या नहीं गई किसी कैनिडेट के खलाफ अगर अज़ खुद नोटस के तहत या उनके इनफरमेशन में ये बात आती है कि जिस कैनिडेट के नामिनेशन अक्सेप्ट हुए है उसके खलाफ किसी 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 की कोई ऐलिगेशन मौजूद है और कोई वजुहात मौजूद हैं कि उनकी डिस्क वालिफकेशन जो है उस ग्राउंड पर की जा सकती है तो जो अपिलिट टर्बूनल्स है उनको पावर है कि उसको नोटस दे के काल करें और वो जो रीजन्स हैं उनके वो डिसीन दे सकते कि इतरास को निद्गान तो जो मरदी इतरास लगाएं लेकिन जो ट्रेबूनल्स है और एलेक्शन कमिशन हैं वो तो एक ही करेंटिरिया पर हर केंडिड़ेट को उनको परक्षन चाहिए ना इतरास करने वाले तो करते ही हैं जो मुखालफी न और कई ऐसे केंडिड़ेट्स में जनकी एक जगाए से अप्लिकेशन रेजेक्ट हो गई और कई दूसरी जगाए पर मौन लिए गए उन पर इतरास आती नहीं था जी वही मैं बात क्लियर कर रहा हूं कि अगर एक जगापे रेजेक्ट हो गए हैं तो वहां पर जो इतरास लिया गया मुमकन है जहां पर अकसेप्ट हुए हैं वहां पर वो इतरास ना लिया गया हो और जो अलेक्शन ट्रिब्यूनल है अपिलेट अथारिटी हैं उनके उन्हो inside shape में जो है, आ यह अपिलेटर्थारटी के लामिनेशन पेपर जाती है तो जिस ग्राउंड पे वो नमिनेशन पेपर और रिजएक्ट किया जाता है उस ग्राउंड पर अपिलेटथारेट य्शन डाकूमेंट को देखती है ठीक, ऐसा मुझे यह बताईए नदीम साब, कि कुछ लोगों जब इतरास करते हैं, जैसे PMLN की कहादत के जाने से तो यह इतरास आई रहा था, लेकिन बिलावल साब ने आज कहा, कल जरदारी साब ने भी कहा, कि हमारे लोगों पर भी दबाव डाला जा रहा है वाफ़ादा करें, आप अधालत में जाएं, नहीं, यह जो क्वेस्टिन है, इसको मैं शायद रिस्पांड करने की पोजिशन में इसलिए नहीं हूँ, को जो आदमी खुद स्टेटमेंट दे रहा है, वही बता सकता है उन पे कौन दबाव डाल रहा है, एक, मैं तो उस पे रिस्पांड अगर ये बात हो रही है, जब अलेक्शन कमिशन के पास ये शुआएगा, अगर कोई आप से कहे कि जनाब मुझ पर दबाव डाला जा रहा है, या मेरे लोगों पर, तो क्या एलेक्शन कमिशन के उसको रिस्पांड कर सकती है या नहीं कर सकती है, जी बिलकुल अगर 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 रिपर ये हैगा कि है Gaussian कमिशन के पास विदो आप से इंस पर कोई न कुई कोई रिअग्गा कोई न कोई कोई फेसला करेगा तो वह ऐसी कुछी शाही है, आपने देगा सैनर टीर पर इसको नोटी सिcido कर आप słuट लगे के इतने पीसे इतने पैसे तो जब एक् इसको इग्नूर कर रहे हैं या देख नहीं रहें लेकन कोई चीज एलेक्शन कमिशन के पास इन राइटिंग आए ये तो जरूर देखेगा बहुत शुक्रिया नदीम कासिम साब प्रोग्राम में शिर्कत करने के लिए और अलेक्शन कमिशल से जो लोगों के इतराजात हैं जो सवालात उठे हैं वो हमने उनके सामने रखें एक मुश्वसर ब्रेक लेते हैं हाजिन ब्रेक के बाद वापस आता है दूबारा खुश्रामती नादीन निजामी साथ पहले तो अभी जो बात हो रही थी मैं उसको जड़ा आगे बढ़ाना चाहता हूँ फिर कुछ नवाश्वसर बात करते हैं और फिर आते हैं जड़ा बारिश ने जो तबाही लाहौर में बचा ही है सबसे पहले तो ये बताईए कि आप एलेक्शन कमिशन ने तो कह दिया कि हम मारा इसे कोई तालुक ही नहीं है अगर कोई शोर मचा रहा है कि वफादारियां तबदील करा जारी हैं कोई दबाव जाला है हमारे पस कोई अप्लिकेशन लेकर आएगा तो हम मानेंगे इस बात को लेकिन पहले उन्हों ने अज़कुद नोटिस लिया था जब सेनेट के इन्टखाब आउत हो ए तो बुराया था लोगों को आप कह रहे हैं कि पैसे चलें कहां चलें हमें बताएं को आपको बताने के लिए आपको एतना सादा सा मामले नून ली के रही हैं जबर्दुस आप मैंने आप बताया था जो निगरान वजीर आला हैं यूसुफ साब उनका जो बयान था बलावल साब पर हमले का वो खासा मेल नजर था फैर्ज मदराना और बाइस्ट और आया कलेक्शन कमिशन को उसका नोटिस नहीं लेना चाही था मैं उल्टा बलावल को एक और के म आपने तीन दन परने था आपने आपने तीन दन आपने नहीं इस और बाद आपे shocked लिए कि दो मेनी मेरा मकसद है कि एकिमिश्टन कमिशन कुछ स्थोड़ी स्था माटी जा रही है अपने काम M تीत दूसरा यही जो आप बात कर रहे हैं कि अब यह वैसे तो सहसुदान है जब वो उनके लोग छोड़ते हैं तो आप वो एक बहाना मिलगा कि जिद्ध लाई मखलूक उनको कह रही है यह है लेकिन यह खीकत भी है कि इस वह जरा मुख्तरिफ किसम का बहुत है नून की हद तक तो जो नवाशिफ या मर्यम कह रहे हैं उसमें किसी हद तक कैसे लगता है कि शायद को सदाकत हो सकती है लेकिन बिलावल साब और जर्दारी साब जो कह रहे हैं वो तो मानने को जहन तयार नहीं है कि उनके लोगों को पर कोई क्यों दबाओ डालेगा कि जनाब वफादारियां तबदील करो और वापस आ जाजाओ बिलावल साब और जर्दारी साब के बारे में तो यह तास्यूर है कि वो खुद अब एक गेम का हिस्सा है इस पार्ट अफ द गेम जो सैनेट में पर रहे हैं और आइंदा भी तो बलुचस्तान में जब आमला शुरू हो था वह सुक्त तो इस तो यह लगता है और रिलीव अब आइंदान की बात भी करते हैं और MQM के बारे में आपको पता है यह जो सुरत अब आइंदान कार्ट केल रहे हैं और यह भी जर्दारी साब ने कल एक इंटर्वियू में का है कि इमरान खान तो हमारे साथ बालचीत करने को तेयार ही नहीं है तो यह एक दिशस्प सु अब आइंदान के वारे से बन रही है तो इसमें अब जाहर है जब यहां मन्जूर वट्व साब यह शुकत बस्रा वगरा चोड़ कर गए हैं तो उसकी पुलिटिकल एक सिचुएशन बिकुल डिफरेंट है अब ऐसे लगते है कि पुलिटिकल पार्टिस ने अपनी समझने लग पड़े वो शिक्स का काम था पज़ाब में इसको ठीक करना था वो मन्जूर वट्व साब है और बचे पीडिया में चले गए बसरा साब जो है वो भी दूसरा इसका पहलू यह है कि आया इनको इंकरज किया गया कि जणाब देकिन है अगले एलेक्शन में इंडिपेंडेंट्स जो है वो उनका बड़ा एक कलिदी रोल होगा यह सेनारियो जो कबसकर तयार किया जा रहा वो यह है कि हंग पर्लिमेंट जिसमें ना पिल्टिया के लिए एक उमट जना सके ना पीमलन और पीपल्स पार्टी तो ही नि लेकिन पीपल्स पार्टी जो है जो सिंथ से नेशनल असेम्बली की सिर्टेरे के आएगी वो भी एक प्लेयर होगी इस इवन में जाहर है कि जो इल्डिपेंडेंट्स हैं उनका पहले भी होता है उनका लेकिन उनका इस दोबड़ा कलिदी रोल होगा कि वो उस वकद मौका आएगा प्लेकिन के जो एक्स्पेंसिस हैं उनको प्रफिट का उसके कोई बुला डेका प्रवर्ट करने का अब जीप के निशान पर कला हमने थोड़े से बात की थी लेकिन इस पर तो आप खुलकर इजहरे खेल कर दिया मरियम नावाज ने भी और नवाजशे साब ने भी यह कैसे हो गया कि यह तमाम लोग जो नून लीग छोड़ रहे हैं या दबाओ के डेट छोड़ रहे हैं या चुडवाई जा रही है उन सबको जीप मिल रही है तो ऐसे लगते है कि यह ग्रूप आजाद लोगं को एक ग्रूप पहले से बना जा रहा कर ताके इन पूरी ध अगर क्लूप से अगर क्या मुराद है मुक्तदर रहा रहा है या इस्टैबलिश्मेंट अब अगर कोई सबसे पहले तो निजार साब अगर यह तासर देते हैं कि उनको अपनी उनकी जो नेरेटिव है वो तो मुआफिक है ना मुक्तदर रहों के वो नवाज शरीव वाला तो नहीं जिससे घदारी की वो आती हो घदारी की वो मैं नहीं कह रहा हूँ अब उस तासर में अगर कुछ लोग समझते हैं यह जीव का निशान जो है उसकी एक सिंबॉलिक हैसित बनती है तो क्यों ना ले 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 इसको एक प्रसेप्शन इसको काते है कि प्रसेप्शन ब परसेप्शन हकीकत से ज्यादा ताकतवर होती है यही मैं कहने ही कोश्क कर रहा हूँ और यह पहली दवा नहीं है कि सिंबल्स की बेसिस पर इंतखाबी महार काराएं में फाइदा उठाने की कोश्क की जा रही हो आप को याद है कि MMA ने किताब का निशान लिया था कुरानी वाज़न हो गही है कि क्ए खान साब हर पीर मुशायक के दर पे जा रहें क्यूकर है दर पर सजड़ा नहीं कर रहे हर जगा लेकिन जा रहे हैं ही कर रही तो उनका खाल है कि पाकिस्तान में जो इस तबके का वोट है यहा सारा उनको अनल बलॉक आ जाना चाहिए और अक्सि तो चाहे जीब का निशान हो चाहे मशायख हो चाहे ऐसे ट्रेक्टिस हो जिसके जिरिए पीवेलल का रोट बैंक तोड़ा जाए सब कुछ चल रहे हैं मुझे दो यह लग रहा है और यह एलेक्शन कमिशन जो है यह तो बहुत ही कब्जोर था काम आज यह बिलकुल यह पिछ यह जो टूथ रखता हो जिसका काट हो जिसके इंडिया में एलेक्शन कमिशन है और जहुरी मुलकों में होता है यह इस किसम की बेमानी किसम की केर टेकर सरकार बनाने की जरूरत ही क्या है मेरे दो बड़ा पुरा नहीं स्ट्राइड है ठीक है अच्छा एक बात आप निज नवाल 6 जुलाई तक irrelevant हो गए है पता चलेगा 6 जुलाई को जो फैसला आएगा उसके बाद पता चलेगा कि इस फैसले के असरात इलेक्शन पर क्या मुरत्ब होते हैं कुछ ने कुछ असरात तो मुरत्ब जरूर होंगे क्या मुरकात जो है वो यकिनन देखें यह नवाज से आज तक हम नवरत अजबा हो रहें तो इसके भी हो गए अब ऐसा लग रहा है कि दो चीज़ों से जुड़ा हुआ है नूनली का इलेक्शन का मुझे मुस्तक्बिल है या उस पर क्या असरात मुरत्ब होता है एक तो फैसला शेज लाई का और दूसरा बेगम कुलसूम न अज़ा है तो आपने बता दिया कि क्या होगा नवरत ने बताया है और तूमाम एक्सपर्ट ली कह रहे हैं कि जो केस चला है तो बड़ी हैरत होगी कि उसमें वाशिव साब को अगर कन्वेक्टिंग किया जाता तो ऐसे में इमरान खान साब के लिए कोई खुशी का सामान स चुरू करती है आज मैं उनकी प्रेस कांफरस देख रहा है और वो जाहर है तो आज बारिश पे आज लाहूर का उनना दोरा किया और बड़े बूट पहन के नहीं किया चपल पहन के किया चपल उनकी गिली हो गए कपड़ उनके गिले हो गए एरपोर्ट वो पहुंचे जह और शेवाज रीब साब इसके जिम्याधर है अचा लेकिन चले हम बारिश के आवाले से जह आप क्या समझते हैं कि जो तनकीड शेवाज पर हुई तigorह है उतने इनने पर तनकीड हुई है क्योंकि एतनी बारिश जो हुई है रेकॉर्ड ब्रीकिंउ बारिश ही है इतने वी तो किसी भी दुनिया के शेयर के होती है तो कुछ ना कुछ देर, कुछ ना घंडे, कुछ घंडे तोड़ा सा ज्यादा आम कर जाता। कर्दरीना जो है वो बोशने कराया था देके ना यह जो नेशनल कलैमिर्टीज होती है आया लहौर जो है वो एक्विप्ट है इस किसम की बारश से निमटने के लिए उसकी वज़ए यह भी है कि यहां पर नजाहिज तजावजात और अर्बनाइज़िशन सड़कों को साइट इसे बालगा इसे ना बनाना अब उसका वो जेपिए के सामने सड़क गिरी है उसका भलपा जो है वो डाल रहे है लिटरली उस पर के यह जी यह औरंज ट्रेन के वोज़ए से हो रहा है यह औरंज ट्रेन ना बंती तो यह ना होता मुक्सद है कि ए एक तो मेरा चाल सिर्व मीडिया भी एक वन साइड़े डेस्ट फे थोड़ा सा थोड़ा सा जो हमारी एक एलिट क्रास है जिस्ते हैं और इंच टेन या मेट्रो बास में नहीं बैठ रहा होता उनको पड़िक ट्रांसपोर्ट से अलरगी है क्योंकि अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठके वो सफर करते हैं लेकिन गरीब आदमी का तो बहुत पहला होता है तो मकसद है कि हमारी जो एक बास उकात वी आर थ्रोइंग दे बेबी विद बाथ वाटर इस किसम की बात जो है नजरा ये दुरूस नहीं है लेकिन ठीक है कि इसमें किसी हद तक है काम कुछ लाकों में नह नहीं खड़ा रहा है और कई दिन तक शायद खड़ा रहे हैं लेकिन मुस्ट अफ अड़ एरियाज अफ लाहौर जो हैं लेकिन लाहौर में देखे न आप ये इतनी असानी से यह जूस्पा कर सकते हैं बाकी पंजाब में जो कुछ हाल होगा अगर लाहौर में हाल है तो ब पंदादा कर सकते हैं ये बाट है ठीक है आपकी के पंजाब में बाकी शहरों में तो बिल्कुल इस तरह की बारिश कुछ है अब इसका मतलब है कि जो डियाचे क्योंकर उनके वाजी लोग करते हैं ये वाज की कुटाई है ये को बात पर ही ना ठीक है तो सही है और तो चाहिए कि रिकौर्ट ब्रेकिंग बारिश है मैंक मौ मौस parents हम ने चेक किया है तो ये कह्ते की चौबेस घंटे के दोरान इतनी बारिश रिकौर्ड की जाती है वो हम उसको कहते है रिकौर्ड बेक हुआ है उस जाख से तो आच बचatem आठबे तक हम इसको चेक करते हैं लेकिन रात को अगर मिला लिया जाए तो ये 288 mm बारश हुई और दो में 168 mm बारश हुई थी इससे पहले और इससे पहले भी ये हुआ था कि एक दोब लाहुर में इसी 2002 में उससे पहले मुझे याद नहीं बहुत साल हुए इतनी बारश हुई थी कि लोगों के घर भर गए थे आज भी इस किसमें के बनाजर देखने में हैं कि पानी इंडवेस्मेंट बगर है तो आम चला गए तो अब ये बारश की सियास्त अब इस पर मैंने सोशल मेडिया पर जो निजामी साब पढ़ा या वो ये कि तमाम चीजें शहबाश श्रीफ साब के इस वक्त खलाब जा रही हैं समयत मौसम के और मौसम जो है वो भी उनकी कारकरदगी पर एक बड़ा बुरा इंपक्ट डाल र सोशल मीडिया भी और शाबाश श्रीफ साब कहीं गए है आज बारश के होंके नहीं मेरा नहीं खाया है अपने रपड़ के बूट पहन के कहीं उतरते हैं यह वजिर आला नहीं है ना अब वो क्या करेंगे जाकर वो को बात नहीं मानेगा तो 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 चार लोगों को मौतल क करते हैं यहा तो शाबाश श्रीफ साब को कहना चाही था और चूपो अब मैं नहीं हूँ तो अब इतनी बारश हो रही है और इतनी पानी आ रहा है मना मैं सड़कों पर आता हूँ तो थोड़े दे में खुलवा देता हूँ लेकिन वो निजावे साब इसके बारे में तो यह बड़ा मशूर है शाबाश श्रीफ साब पर तो हमेशा इस पर तनकीद हुई है कि बारश में आप लॉंग शूस पर इससे पहले एक वक्त तो मुझा है यह इमरान खान की और ट्वीट की बैटल है आपको पता ही है जी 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 बल्कुल मतलब इमरान खान ने काया कि ज बड़ा जबरदस प्रूट की है कि आप किस चीज़ के लिए खड़े हुए है आपके स्टेंड लेते हैं क्वरवाट खिलाई मखलूक साधिशें अब पायर की ओंगली साधिक से जनाने की नहीं वो जो सेरेट के पर एक और उन चीज़ की डिक्टेशन वो मुझे याद आ गुलाम साध को मिया नवाशी ने निटरी में तकरीर की ते ने मैं डिक्टेशन नहीं लोगा तो उनकी छूटी हो गई ती तो इसका मतलब है का खान साब तो एक कटपतली किसम के आदमी ये द्रोड़ी जयती है थोड़ा सकता है आपके खाल में मरहिम नौा साधा सकता है ऐसा नहीं है मतलब काफी बाते हैं खलते हैं कुछ ठीक भी है अमरान खान साब आप बिल्कुल ठीक है चाहा है अब असल नहीं जो अपायर की अंगली वाले चीज़ है ये तो खान साब ऐस तो लिव टेलिज़ न किए अब हम कैसे शक करें कि वो गलत कह रहे हैं वेलकुल रही है चले ठीक है जो अपायर की लाटी होती है अगली नहीं होती है बेहावाज चले जी बहुत शुक्र रहे जाज़ार अजका फिनासरे इस पर हमें अपना फीड़बाइक दीजेगा मुझे जाद जी अलाव अ झाल झाल